आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग अभी लालपूर में हैं I love adventures in jungle यहाँ पर देखिए बाइल की यूटूब चुनल पर आपका स्वारत है आज हम लोग आपको जंगल में सर्वाइब करने के लिए बताएंगे तो चलिए, follow me यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पेड़ है जिस पर चड़कर हम लोग दिशा का पता लगा सकते हैं अभी हम लोग नौर्थ की ओर जा रहे हैं अगर आपको या वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सस्क्राइब, सेयर और कॉमेंट जरूर करें इस जंगल में कई परकार के एनिमल पाए जाते हैं असनेक्स, ट्रेंटूला, असकोपियन, कई परकार के जानवर पाए जाते हैं कभी भी जंगल में जाएं तो असनेक्स से साबधान रहें यहाँ बहुत सुन्दर कई पहाड़ है जो आप देख सकते हैं जंगल लगभग 100 किलोमीटर लंबा और 40 किलोमीटर चवड़ा खेत्र में फैला हुआ है यह नवादा का बहुती परशी जंगल है यहाँ पर आप लोग आ सकते हूँ और यहां देख सकते हैं यह देखें यहाँ पर important यहाँ पर देखें यह एक मश्रूम का पउधा है इसका कई जारीला पॉधा भी जंगलों में पाया जाता है इसे खाया नहीं जा सकता है जंगल में एक दीमत का घोसला भी पाया जाता है जिसके घोसले को जलाने पर मच्छरों को भगाया जा सकता है या रेन फॉरेस्ट होते हो हमाँ पर आप ये दीमत का उप्यों कर सकती और उसके दीमत को खाया भी जा सकता है उसका स्वाध खट्टा लगता। यहां पर सिकार करने के लिए तिलाहरी खरगोस और छोटे पच्छियों और मच्छियों का सिकार करके खाया जा सकता। पेड़ पौधे के बड़े बड़े पच्छों से हम लोग सेंटर बना सकते हैं जिसमें बारिश कई पानी नहीं आल सकता। यहां पर आग जलाने के लिए सूखी लकडियां भी बहुत सारे मीदे हैं जिसे हम रात को जला सकते हैं। आग से हम लोग अपना भोजन और पानी को गर्म कर सकते हैं। पानी के लिए नदी धर्णा और बारिश का पानी किया जा सकता है। और आप कभी भी जंगल जाए तो एक चाकू जरूर ले जाए। यहां पर देखे बोन, यहां पर एक बोन मिला है। बोन से हम लोग कई पर करके टूल्स बना सकते हैं। जैसे भाला, तीर और कई ट्रैप्स बना कर सिकार कर सकते हैं। जंगल में आपको जो काम लाइक लगे उसका आप उपयोग करें। जब आप खो जाएं तो और जंगल में आप अपना ज्यादा से ज्यादा दिमाग का उपयोग करें और अपना उर्जा अधिक खर्च नहीं करें वरना आपका सरीर ठक जाएगा और फिर अकेले होने पर आप का मौत हो सकता है अपना पानी की प्यए तीन दिनों तक जिंदा रह सकते हैं बिना भोजन का आप लगवाक तीन सब्दा तक जिंदा रह सकते हैं जंगल जंगल से प्यार करना चाहिए अब अचैछा है तो आप लोग इस मेरे सफार में बने रहिए है कि आप आप देख सकते हैं सिर्फ मॉन्टेन मॉन्टेन है हम लोग लकडियों का इस्तिमाल राप्ट बनाने के लिए विक्या करते हैं और लकडियों से हम लोग आग भी जलाते हैं फ्रिक्शन करकर चंगलों में कई जहरीले पेड़ पौधे भी पाए जाते हैं और कई अच्छे भी जिससे हमें खाना मिल सकता है और जाहरीले पेड़ पौधे को कभी जलाना नहीं चाहिए क्योंकि उसका धुआ में जाहर मिला हुआ होता है और हम लोग जब सास लेते हैं तो वह हमारे शरीर में जाता और नुक्सान करता है उससे कभी-कभी कई जाहरीले अधिक से अधिक जाहरीले पेड़ पौधे को जलाने से हम लोगे की मौत भी हो सकती है वाह वह थी बड़ा मौन्टे में देखिए यहां पर एक गाह है गाह है यहां पर ढेस अरे गाह है झाल झाल झाल